हाय स्टूडेंट्स, आइए हम लोग अब दसवां चैप्टर यानी polytechnic में फिजिक्स का दसवां चैप्टर पदार्थ के अणुगत सिद्धांत के बारे में पढ़ेंगे। तो पदार्थ के अणुगत सिद्धांत के आधार पर पदार्थ को तीन अवस्थाओं में बांटा गया, यानी पदार्थ की तीन अवस्थाएं होती हैं। क्या? ठोस, द्रव और गैस। ठीक है, ये हमारा हो गया ठोस, और दूसरा हो गया द्रव, और तीसरा हो गया गैस। आप जो है ये वीडियो अच्छे से समझ लीजिए तो ठोस, द्रव, गैस के बारे में सारी चीज़ें आपको अच्छे से स्पष्ट हो जाएंगी। तो देखिए ये ठोस क्या होता है, ठोस के जो कण होते हैं, ठोस पदार्थ के जो कण होते हैं वो नियमित क्रम में, एक निश्चित क्रम में, है ना, एक निश्चित क्रम में व्यवस्थित होते हैं और बहुत पास पास होते हैं। और दूसरी बात, द्रव के कण दूर दूर होते हैं, अनियमित क्रम में होते हैं। गैस के कण और अधिक दूर दूर पर दूरी पर होते हैं और इनका भी कोई निश्चित नियम या निश्चितता इसमें नहीं होती है कि ये इसी प्रकार से जुड़े रहेंगे, कोई कण कहीं भी हो सकता है। ठीक है, फिर से सुनिए, ठोस के कण जो है वो क्या होते हैं, पास पास होते हैं। ठोस के कण पास पास होंगे और द्रव के कण जो होते हैं ठोसों से अधिक दूरी पर होते हैं, ठोस से अधिक दूरी पर, ठोस से अधिक दूरी पर होते हैं ना, और अनियमित क्रम में होते ही हैं, आप जान रहे हैं। और गैस के कण बहुत दूर दूर होते हैं, ठीक है, बहुत दूरी पर होते हैं, दूर दूर होते हैं। अब इनमें ऊर्जा देखिए, जब पास पास होंगे ये कण क्या होंगे, जब पास पास होंगे तो इनकी ऊर्जा जो है वो कम होती, यानी गति तो कर नहीं सकते हैं, वो अपने स्थान पर रहेंगे, तो इनकी ऊर्जा जो होगी वो क्या होगी, कम होगी। इनकी ऊर्जा जो है वो कम होती है। और द्रव की ऊर्जा ठोसों की अपेक्षा अधिक होती है। तो जब ऊर्जा अधिक रहेगी तो वो गति भी करेंगे आसानी से, है ना। ठोस के कण वो उतना ज़्यादा गति नहीं करते हैं, बिल्कुल नहीं करते हैं, कंपन कर सकते हैं केवल, अभी हम बताएंगे उसके बारे में। तो द्रव जो है, द्रव के कणों की ऊर्जा ठोसों से अधिक होती है, ठोसों से अधिक होती है। थोड़ा थोड़ा हम लिख दे रहे हैं, आप समझ लीजिए अच्छे से, नोट्स बनाते जाइए, इसको लिखते जाइए क्रम से हमारे साथ, तो आपको अच्छे से याद रहेगा। तो ये इनकी ऊर्जा ठोसों में कम होती है और द्रव की ऊर्जा ठोसों से अधिक होती है और गैस से कम होती है। और गैस की ऊर्जा जो है इन सभी कणों से, मतलब ठोस द्रव गैस में तुलना की जाए तो सबसे अधिक होती है। ठीक, ये हो गया सबसे अधिक। अब अगला पॉइंट समझ लीजिए इसके बाद, अंतरावकाश। अंतरावकाश क्या होता है?
ये इनके कणों के बीच जो रिक्त स्थान होता है, ठोस द्रव गैस या कोई भी पदार्थ हो, प्रत्येक पदार्थ के कणों के बीच जो रिक्त स्थान बचता है उसे अंतरावकाश कहते हैं, यानी इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस होता है। तो ये क्या है समझिए, देखिए ठोस के कण पास पास है ना, तो इनके कणों के बीच ये जो रिक्त स्थान है यही क्या है, अंतरावकाश है। और यहाँ देखिए इनके बीच ये रिक्त स्थान, ये अंतरावकाश हो गया, और यहाँ ये अंतरावकाश हो गया। अब देखिए किसमें अंतरावकाश सबसे ज़्यादा है, यानी इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस किसमें सबसे ज़्यादा है, है? गैस में, चूंकि बहुत दूर दूर है तो स्थान ज़्यादा है, ठोस में पास पास है तो स्थान कम है, यानी अंतरावकाश सबसे कम होता है, सबसे कम, कम अंतरावकाश होता है, इसे समझ लीजिए। और द्रव में अंतरावकाश ठोस से अधिक होता है, ऐसे कह लीजिए, ठोस से अधिक, हम ठोस अधिक लिख रहे हैं, आप अपने में लिख लीजिएगा, ठोस से अधिक और गैस से कम होता है। और गैसों में सबसे अधिक अंतरावकाश होता है, इसमें सबसे अधिक अंतरावकाश होता है, है ना, क्या हो गया। अब अगला पॉइंट देखिए, ये क्रमशः अंतरावकाश ये क्रमशः बढ़ता जाएगा, ठोस द्रव गैस से क्रमशः, और उसी प्रकार से ये भी है, ठीक। अब यहाँ आ जाइए अंतराणुक आकर्षण बल। अंतराणुक आकर्षण बल मतलब पदार्थ के कणों के बीच, पदार्थ के कणों के बीच जो आकर्षण बल कार्य करता है वो अंतराणुक आकर्षण बल होता है। अब देखिए, अब हमको समझना है किसमें अंतराणुक आकर्षण बल अधिक होगा और कहाँ कम होगा। अब देखिए ये कण पास पास है ना, तो जब पास होंगे तो उनमें आकर्षण बल खुद से बताइए ज़्यादा होगा कम। आप पिछले और आप जो है अन्य चैप्टरों में जैसे चुंबक हुआ, आवेश वाला हुआ, तो वहाँ आप पढ़ चुके हैं। देखिए चुंबक है, मान लीजिए ये चुंबक का उत्तरी ध्रुव है, ये दक्षिणी ध्रुव है, तो इसको जब क्या करेंगे समीप में ले आएंगे तो क्या होगा, चिपक जाएगा। यहाँ आकर्षण बल देखिए और यहाँ आकर्षण बल, दोनों में देखिए जब पास है तब आकर्षण, जब दूर है तब आकर्षण, कब ज़्यादा लग रहा है बताइए? जब पास में है तो यहाँ आकर्षण बल अधिक लगेगा, दूर है तो कम लगेगा। कैसे पता? यहाँ से छोड़ेंगे तो गिर जाएगा, है ना, तो आकर्षित नहीं हो रहा है। पास में ले आकर के छोड़ेंगे चिपक जाएगा फिर जाएगा, है ना। तो जब पास पास होते हैं तो वहाँ आकर्षण बल अधिक कार्य करता है। वैसे भी आप जो है अपने व्यवहार में भी इसको देख सकते हैं, जो आपके साथ हमेशा रहेगा उससे मित्रता घनिष्ठ बनी रहेगी, जो दूर है तो धीरे धीरे उससे कम हो जाएगी। तो उसी प्रकार से अंतराणु का आकर्षण बल किस में ज़्यादा होगा बताइए? ठोसों में सबसे अधिक है अंतराणु का आकर्षण बल, यानी इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स सबसे अधिक है, ऐसे कह लेते हैं, सबसे अधिक होता है अणुओं के बीच आकर्षण बल, यानी अंतराणु का आकर्षण बल। और द्रव में ठोसों से कम होता है, ठोसों से कम होता है, ठीक। और गैस में सबसे कम आकर्षण बल होता है, सबसे कम अंतराणुक आकर्षण बल होता है एक गैस में, गैस में सबसे कम होता है। अच्छा, एक चीज और देख लीजिए, ठोसों के बीच के कणों के बीच की दूरी बहुत कम होती है। बीच की दूरी यहाँ हम लिख दे रहे हैं, ये होती है दस की पावर माइनस दस मीटर लगभग, ठीक है, दस की पावर माइनस दस मीटर, ये पॉइंट आप याद रखिए। चलिए, तो ये हो गया हमारा अंतराणुक आकर्षण बल। अब देखेंगे हम आगे ये क्या, घनत्व। घनत्व क्या होता है? घनत्व होता है एकांक आयतन में उपस्थित मात्रा। घनत्व यानी एकांक आयतन में उपस्थित मात्रा, ये डेंसिटी होती है। तो अब घनत्व को समझिए क्या होता है। देखिए, जैसे ये सिर है, जितना बड़ा है हमारा उतना बड़ा ही रहेगा। यदि मान लिया जाए इसमें बाल किसी ही कारण से गिर गए ना, झड़ गए, तो क्या होगा, बाल की मात्रा इतने ही सिर में कम हो गई है, इसका मतलब घनत्व कम हो गया। यदि अधिक है, यदि अधिक है उतने ही स्थान पर मात्रा, तो यहाँ पर बाल का घनत्व अधिक हो जाएगा। जैसे मान लीजिए रूम में ज़्यादा लोगों को बैठा दिया जाए उसी रूम में, है, तो लोगों का घनत्व बढ़ जाएगा। कम हो गए तो लोगों का घनत्व कम हो जाएगा। तो प्रत्येक चीज का घनत्व क्या होता है, उतने ही आयतन में जो मात्रा होती है वो घनत्व होता है। अब बताइए यहां से घनत्व कहाँ अधिक है, ठोसों का घनत्व अधिक है, द्रव का या गैस का, किसका अधिक है? जहां अधिक मात्रा में होंगे कण, देखिए किसमें है, ठोस में, पास पास हैं तो अधिक होंगे। तो घनत्व किसका सबसे अधिक होता है, ठोस का सबसे अधिक होता है। इसको हम देखिए, ये आकर्षण बल हम देख रहे हैं, ये क्रमशः ऊपर की ओर बढ़ेगा, मतलब ठोस में सबसे अधिक होगा, द्रव में कम, गैस में सबसे कम। अब घनत्व समझ लीजिए, घनत्व किसमें अधिक होगा, ठोस में सबसे अधिक है, वही बात ना, आकर्षण बल घनत्व सब अधिक होगा, सबसे अधिक। यही बात हम यहाँ भी लिख सकते हैं, सबसे अधिक होगा, ठोसों में कम होगा और गैसों में सबसे कम घनत्व होगा। ये क्रमशः इस प्रकार समझ लीजिए। अब यहाँ संपीड्यता देख लीजिए, संपीड्यता मतलब दबाना, जिन जितना अधिक दबाया जा सकता है वही क्या होती है, संपीड्यता, यानी स्ट्रेन कहते हैं इसको। तो इसको देखिए प्रैक्टिकली थोड़ा सा समझ लीजिए, फिर अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। संपीड्यता देखिए, किसको हम पहले गैस को हम दबा करके देखते हैं किसको कितना ज़्यादा दबाया जा सकता है। ये देखिए हम इस प्रकार से देखिए ये है। अब इसमें देखिए हम गैस भरेंगे, इसको जब खींचेंगे इस प्रकार, देखिए ये खींच रहे हैं इस प्रकार से, तो इसमें क्या हो रही, गैस भरी जा रही है ना, गैस भरी जा रही है।
अब भर गई इसमें गैस। अब क्या करेंगे, देखिए गैस भर गई, अब यहाँ से हम बंद कर देंगे इसको। अब जब दाब लगाएंगे तो फिर चेक करेंगे तो इसको दबाया जा सकता है या नहीं। देखिए दबाइए इसको, इस प्रकार से प्रैक्टिकली आप कर भी सकते हैं। तो इस प्रकार देखिए दबाएंगे जब हम तो देखिए दबा जा, दबाया जा सकता है। ये गैस को हमने दबा दिया। अब छोड़ेंगे जब हम इसको तो ये पुनः अपनी प्रारंभिक अवस्था में आएगी, क्योंकि वो गैस फैलने लगेगी। गैस अभी दबी हुई है, गैस अभी दबी हुई, इसका मतलब गैस को हम दबा सकते हैं, है ना। देखिए इसको छोड़ रहे हैं, ये देखो पीछे अपने आप आ गया। हाँ, तो इसका मतलब गैस को क्या हुआ, दबाया जा सकता है, गैस को दबाया जा सकता है सबसे ज़्यादा। अब इसके अलावा हम पानी इसमें भर लेते हैं। पानी जो है ये क्या है, द्रव अवस्था में है। अब इस पानी को दबा करके देखेंगे कि इसको दबाया जा सकता है या नहीं। देखो यहाँ से हम बंद किए, अब इसको दबाएंगे जब तो ये दबाए, ये देखिए इसको दबाएंगे जब तो हम बहुत थोड़ा सा दबा सकते हैं, ये है ना, तो हल्का सा दबा सकते हैं। तो यानी द्रव को गैस की अपेक्षा कम दबा पाएंगे हम, है ना। तो संपीड्यता किसमें सबसे अधिक होगी, किसको अधिक दबाया जा सकता है, इस गैस को। गैस को सबसे अधिक दबाया जा सकता है, यानी गैस की संपीड्यता सबसे अधिक होगी, सबसे अधिक होगी। और यहाँ द्रव में ये कम होगी और यहाँ सबसे कम होगी। संपीड्यता सबसे कम किसमें है, ठोसों में। तो इसको हम इस प्रकार से तीर का निशान लगा देंगे, आप आसानी से समझ सकते हैं, क्रमशः बढ़ता जाएगा। अब गति देखिए, इनके कण जो है किस प्रकार से गति करते हैं। देखिए ठोस में कण बहुत पास पास है। मान लीजिए बहुत भीड़ है या किसी रूम में बहुत ज़्यादा लोगों को भर दिया गया है, या बस में आजकल देखते हैं यात्रा कर किए होंगे प्राइवेट बस में, तो क्या होता है खड़े होकर के लोग जाते हैं बहुत अधिक मात्रा में, है ना, भीड़ हो जाती है, भर जाते हैं, तो एक जगह से दूसरा दूसरी जगह जाने में उनको दिक्कत होती है। वो क्या कर सकते हैं, जब बहुत ज़्यादा पास पास होंगे, नियमित क्रम में भर दिया जाए तो क्या होगा, वो ज़्यादा ज़्यादा अपने स्थान पर रख करके हिल सकते हैं, यानी कंपन कर सकते हैं, एक जगह दूसरी जगह जा नहीं सकते, एक किनारे से भले जाएंगे, है ना। तो ठोस के कण जो है वो अपने स्थान पर रह करके क्या कर सकते हैं, केवल कंपन कर सकते हैं। इनमें कैसी गति होती है, कंपन होती है। और द्रव में क्या होता है, इसमें देखिए समझिए, इसके कण जो है जब गति करते हैं तो एक दूसरे से टकराते भी हैं और इनका टक्कर जो है पूर्णतः प्रत्यास्थ होता है, यानी इनकी ऊर्जा खर्च नहीं होती है। जब ये कण देखिए, यहाँ मान लीजिए इस प्रकार से बना दे रहे हैं, ये द्रव के कण हैं, यहाँ से आया, ये इधर टकराया, यहाँ से टकराने के बाद दूसरी तरफ गया, सीधी रेखा में जाएगा जितनी दूर जाएगा, यहाँ इस प्रकार से, और कहीं भी जहाँ तक जाएगा वो सीधी रेखा में इस प्रकार से, से कहीं भी, ठीक। तो इस प्रकार की गति जो है वो ब्राउनी गति होती है। किसमें होती है, द्रव में। द्रव में ब्राउनी गति होती है, ये पॉइंट याद रखिए। दूसरा ये याद रखना है कि द्रवों का ये जो टक्कर होता है कणों का, यह पूर्णतः प्रत्यास्थ होता है, यानी इन इसमें ऊर्जा खर्च नहीं होती है, कुल ऊर्जा जो है नियत रहती है। ठीक, तो ये कौन सी गति करते हैं, हम लिख दे रहे हैं ब्राउनी गति करते हैं। ठीक, और ये गैस के कण जो है ये अनियमित रूप से घूमते हैं। अब अगला पॉइंट देखते हैं हम, आकार और आयतन इसमें कौन सा निश्चित होता है, कौन सा अनिश्चित होता है। तो देखिए, ठोस का आकार और आयतन दोनों निश्चित है, ठोस का आकार और आयतन दोनों निश्चित है, ऐसे लिख दे रहे हैं, दोनों निश्चित होता है। ये हो गया हमारा, दोनों निश्चित होता है। और द्रव का आकार तो निश्चित होता है परंतु आयतन अनिश्चित होता है। यहां हम लिख दे रहे हैं आयतन निश्चित होता है, उल्टा बोल दिए क्या। द्रवों का जो है वो क्या होता है, आकार अनिश्चित होता है, आयतन निश्चित होता है, है ना। आयतन अभी हम इसको अच्छे से समझा दे रहे हैं, अभी समझिए। आयतन इसका क्या होता है, निश्चित होता है। और इसके बाद गैस का आकार और आयतन दोनों अनिश्चित होते हैं, दोनों अनिश्चित होते हैं, इनका पता स्पष्ट नहीं होता है कि किसमें होंगे। ठीक है, तो अब देखिए इसको अच्छे से समझिए। जैसे ठोस है तो ये देखिए, जैसे कांच की कोई गोली है, कांच की कोई गोली है, उसको कहीं भी रखिए वो गोला आकार ही उसका बना रहेगा, है ना। ये पेन है, इसको कहीं भी रखेंगे तो जो इसका आकार है यही रहेगा, ये तो बदलेगा नहीं। आयतन यानी जितनी जगह घेर रहा है उतनी ही घेरेगा, तो आकार और आयतन दोनों निश्चित हो गया ठोस का। अब देखेंगे हम द्रव का, तो द्रव यानी पानी समझ लीजिए आप, कोई भी तेल, ये क्या होते हैं, द्रव अवस्था में होते हैं। अब पानी को किसी पात्र में रखिए तो जिस पात्र में आप रखेंगे उसी का वो आकार ग्रहण कर लेगा। मुंह में रखिए, मुंह के आकार का हो जाएगा, है ना। गिलास में रखिए, गिलास के आकार का बन गया। तो जिसमें रखेंगे उसी के आकार का वो हो जाता है, यानी आकार बदल रहा है, तो आकार जो है वो क्या हो गया, अनिश्चित हो गया। निश्चित क्या है, आयतन, यानी पानी की जितनी मात्रा होगी उतनी ही मात्रा रहेगी, वो नहीं बदलेगी, यानी आयतन निश्चित हो गया और आकार अनिश्चित हो गया। अब देखेंगे गैसों में, गैसों में क्या होता है कि गैस के कण बहुत बहुत दूर होते हैं, अनियमित रूप से गति करते हैं। तो जब अनियमित रूप से गति करेंगे तो इनका आकार और आयतन दोनों भी अनिश्चित होता है। तो आकार तो हमने देख लिया कि अनिश्चित कैसे होता है। अब समझिए आयतन इसका कैसे अनिश्चित हुआ। गैस देखिए, आप जो है अगरबत्ती जलाते हैं तो उससे क्या होता है, निकलती है सुगंध गैस के माध्यम से, है ना। तो वो गैस जो है चारों तरफ फैल जाती है, यानी जितना उसको आयतन मिलता है पूरे आयतन में फैल जाती है, यानी आयतन भी इसका क्या हो गया, अनिश्चित हो गया। तो इस प्रकार से गैसों में आकार आयतन दोनों अनिश्चित होता है। अब एक बार में इसको अच्छे से समझ लीजिए, क्या है आपको याद रखना। देखिए जो तीर का निशान हमने नीचे लगाया है, जैसे ऊर्जा क्रमशः बढ़ेगी ठोस से गैस की अवस्था में आने में ना, ठोस द्रव गैस क्रमशः। अंतरावकाश किसमें अधिक होगा? गैसों में ना, ठोस द्रव गैस क्रमशः आएंगे तो बढ़ता जाएगा। और यहाँ फिर इसके बाद और क्या है, संपीड्यता किसमें सबसे ज़्यादा होती है? गैसों में होती है, ये क्रमशः बढ़ेगा। और क्या है, बस इतना। तो क्या क्या याद रखना है, संपीड्यता हो गई, अंतरावकाश हो गया और ऊर्जा हो गया। ये क्रमशः क्या है, तीनों चीज ठोसों में कम होती है, द्रव में उससे ज़्यादा, गैस में सबसे ज़्यादा। और बाकी देखिए घनत्व, इसके अलावा क्या, घनत्व, अंतराणुक आकर्षण बल, और क्या ऊपर की ओर हमने तीर लगाया, नहीं बस दो। तो अंतराणुक आकर्षण बल और घनत्व जो है किसका अधिक होता, ठोस का अधिक होता, द्रव का कम, गैस का सबसे कम होता है। तो इस प्रकार से हमने देखिए एक बार में ठोस द्रव गैस तीनों का वर्गीकरण अच्छे से समझ लिया। इसको जो है यदि कम समझ में आया हो तो एक बार फिर से देख लेंगे तो आपको हमेशा याद रहेगा, है ना। वैसे भी याद तो हो ही गया होगा। चलिए इसके बाद अब अगला टॉपिक देखते हैं, बायल का नियम। अब देखते हैं बायल, चार्ल्स और दाब के नियम। तो बायल का नियम क्या है, देखिए हमको यहाँ से ये इस तरीके से पढ़ेंगे तो याद रहेगा। देखिए एक हम लिए हैं ताप और दूसरा दाब, तीसरा आयतन। आयतन क्या होता है, जितनी कोई पदार्थ जगह लेता है वही उसका आयतन होता है, है ना। तो अब देखिए यहां से बायल का नियम मिलेगा, जब ताप आप स्थिर कर देंगे, ताप स्थिर कर देंगे तो कौन सा नियम मिलेगा, बायल का नियम मिल जाएगा। आप दाब को स्थिर कर देंगे तो चार्ल्स का नियम मिल जाएगा। आयतन को स्थिर कर देंगे तो दाब का नियम यानी गैलुसैक का नियम मिल जाएगा। तो देखिए क्या करेंगे हम, ताप को स्थिर कर दिए, इसका मतलब गर्म नहीं करेंगे। अब दाब लगाएंगे गैस पर, जब दाब लगाएंगे तो आयतन क्या होगा, दाब लगाइए यानी दबाइए उसको तो आयतन क्या होगा, आयतन यानी जितनी जगह ले रहा है वो बात होती है आयतन। तो दाब बढ़ाएंगे तो आयतन क्या होगा, कम होगा, यानी दाब आयतन के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो नियम क्या हो गया बायल का, कि स्थिर ताप पर, स्थिर ताप पर किसी गैस के निश्चित मात्रा का दाब आयतन के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ठीक, ये याद रखिए, क्या, स्थिर ताप पर किसी द्रव के किसी गैस के निश्चित मात्रा का दाब आयतन के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अब यहां से मिल जाएगा हमको P proportional one upon P proportional one upon V हो गया। ठीक, अब यहां देखिए चार्ल्स का नियम कैसे मिलेगा, आप दाब को स्थिर कर दीजिए, तो स्थिर दाब पर, ठीक उसी प्रकार से कहिए, स्थिर दाब पर किसी गैस के निश्चित मात्रा का ताप आयतन के, अब खुद बताइए आयतन के अनुक्रमानुपाती होगा व्युत्क्रमानुपाती, खुद समझिए। ताप बढ़ाएंगे तो दूरी बढ़ जाएगी, गर्म करेंगे तो अणुओं के बीच की दूरी बढ़ जाती है, दूरी बढ़ जाएगी तो क्या होगा, आयतन बढ़ जाएगा। तो ताप बढ़ाने पर आयतन बढ़ रहा है, इसका मतलब ये हो गया अनुक्रमानुपाती, ताप आयतन के अनुक्रमानुपाती होता है। फिर से इसको एक बार से सुन लीजिए, क्या है कि स्थिर दाब पर किसी गैस के निश्चित मात्रा का ताप आयतन के अनुक्रमानुपाती होता है। अब यहाँ आ जाइए, अब आयतन को स्थिर कर देंगे हम तो दाब का नियम मिल जाएगा। आयतन स्थिर कर लीजिए, आयतन स्थिर का मतलब उस पात्र को बंद कर दीजिए, पात्र को बंद कर दीजिए। जैसे <clears throat> घर पे जब खाना बनता है तो ये जो कुकर होता है उसमें दाल जो भी बनाना है डाल दीजिए। अब इसके बाद ऊपर से बंद करके उसमें उसको जलाएंगे, फिर क्या होगा, गर्म होगा धीरे धीरे। यदि मान लीजिए, ये देखिए आप लोग सुने होंगे, यदि वो ऊपर से जो सीटी होती है वो ऊपर ना उठे तो क्या होगा बताइए, वो उस पर दाब लगेगा और वो दग जाएगा, ये संभावना होती कि नहीं। तो दाब बताइए बढ़ रहा है घट रहा है, जब आप गर्म कर रहे हैं उसको बंद करके, तो क्या हो रहा है, ताप बढ़ाने पर दाब बढ़ रहा है, बढ़ाने पर बढ़ रहा है तो अनुक्रमानुपाती, बढ़ाने पर घट रहा है तो व्युत्क्रमानुपाती। जैसे यहाँ दाब को हमने बढ़ाया तो आयतन कम हुआ, बढ़ाया कम हुआ तो व्युत्क्रमानुपाती, यानी ऊपर नीचे लिखेंगे। और यहाँ दूसरे में क्या हुआ कि यहाँ दाब स्थिर करके ताप को बढ़ाया, ताप को जब बढ़ाएंगे यानी गर्म करेंगे तो फैल जाएगा, आयतन बढ़ जाएगा। ताप बढ़ाया आयतन बढ़ा, ताप बढ़ाया आयतन बढ़ा, इसका मतलब अनुक्रमानुपाती हो गया। अब इसको खुद से बताइए क्या होगा, स्थिर आयतन है, हम ताप बढ़ा रहे हैं, दाब क्या होगा, कुकर में क्या हुआ, ताप बढ़ाएं तो दाब बढ़ जाएगा। तो बताइए अनुक्रमानुपाती व्युत्क्रमानुपाती क्या होगा, बढ़ाने पर बढ़ रहा है तो हो गया अनुक्रमानुपाती, यानी टी प्रोपोर्शनल पी लिख लीजिए या पी प्रोपोर्शनल टी लिख दीजिए, ये हो गया हमारा। ठीक, ये तीनों नियम हो गए। अब इसकी सहायता से देखिए और क्या हम निकाल सकते हैं। यहां से हमको मिलेगा, यहां नियतांक लगाइए बराबर करके तो के अपान वी हो जाएगा, तो के बराबर क्या मिला, पी वी, है ना। तो इसका मतलब दाब और आयतन का गुणनफल निश्चित है। यदि मान लिया जाए किसी समय दा आयतन, किसी समय आयतन वी वन है और दाब पी वन है, दाब पी वन है आयतन वी वन है, यदि दाब बढ़ा करके पी वन से पी टू कर देते हैं तो आयतन वी वन से we to हो जाता है। तो बाद में दाब हो गया पी टू, आयतन हो गया we to. पहले दाब कितना था पी वन और आयतन वी वन, तो गुणनफल नियत होता है तो ये नियत हो जाएगा। तो ये फार्मूला हमारा सही मिल जाएगा यहाँ से। ठीक, इसको पक्षांतर करके इस प्रकार से भी आप लिख सकते हैं, क्या we one upon, इसको we to इधर लाइए, we to बराबर P two upon P one, एक ये भी फार्मूला हमारा मिल गया।
ठीक है, अभी अब इसी प्रकार से देखिए चार्ल्स के नियम से भी आप निकाल लीजिए। इसमें क्या आएगा बताइए, <clears throat> T proportional V है, तो देखिए जैसे प्रोपोर्शनल था नियतांक हमने के ले आया ना, तो यहाँ भी वैसे करेंगे, तो T बराबर K into we. अब देखिए इधर गुणा है तो उधर जाएगा बटे में हो जाएगा, तो K बराबर क्या मिल जाएगा हमारा, K बराबर T बटे V। इसका मतलब ताप और आयतन का अनुपात स्थिर है, ताप और आयतन का अनुपात स्थिर है। ठीक, अब उसी प्रकार जैसे यहाँ हमने बताया उसी प्रकार से यहाँ भी कर सकते हैं। यदि T1 ताप पर आयतन V1 है, ताप बढ़ा करके T1 से हमने यदि T2 कर दिया तो आयतन भी बढ़ करके हो जाएगा V1 से V2 यदि हो गया, तो ये हमारा फार्मूला ये भी एक प्रकार से मिल जाएगा। अब पक्षांतर करके इसको भी ऐसे लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, V2 upon V1, V2 इधर लाइए और T1 को इधर ले आइए, तो क्या मिल जाएगा T2 upon T1। ये भी फार्मूला हो गया। इसको हम इस प्रकार से इसलिए बता रहे हैं क्योंकि ऑब्जेक्टिव में कभी-कभी पूछ लेता है कि बायल का के नियमानुसार कौन सा सत्य है ना, वैसे ज़्यादातर यही वाला पूछा जाता है, ये वाला और इसमें ये वाला। ठीक, चलिए अब यहाँ आ जाइए दाब। दाब के नियम में क्या है, आयतन स्थिर है, तो दाब बढ़ाने पर ताप बढ़ रहा है, या कह लीजिए ताप बढ़ाने पर दाब बढ़ रहा है। देखिए अच्छा इसको देखिए, दाब अभी हमने प्रैक्टिकली तो बताया, ताप बढ़ाएंगे यानी गर्म करेंगे कुकर को, है ना, उसमें जो भी दाल चावल जो भी रखा है उसको गर्म करेंगे तो दाब उस पर अधिक लगता है, आपने देख लिया। अब ये उल्टा अगर समझेंगे कि दाब बढ़ाने पर ताप कैसे बढ़ेगा, ये भी प्रैक्टिकली आप समझ सकते हैं कैसे। जैसे वो साइकिल में हवा भरने के लिए वो जो है पंप होती है ना, उसको जब कई बार आप उसको भरिए, भरने के बाद, हवा भरने के बाद जहाँ से हवा आई है वहाँ आप चेक करिए, देखिए वो गर्म हो जाता है। दाब उस पर लगता है गैस पर तो वो क्या होता है, ताप बढ़ जाता है। दोनों बात होती हैं, दाब बढ़ाओगे ताप बढ़ेगा, ताप बढ़ाओगे दाब बढ़ेगा, तो ये अनुक्रमानुपाती। चलिए इसी प्रकार से इसका भी फार्मूला बनाइए, क्या बनेगा, ये हो जाएगा P बराबर के टी, है ना, तो T इधर लाइए, P upon T is equal to K। अब देखिए दाब P1 है तो ताप T1 है, P दाब P1 से बढ़ाकर P2 कर दिया तो ताप T1 से T2 हो जाएगा, ये मिल गया। इसको पक्षांतर करके भी आप लिख सकते हैं, P1 बटे P2 को इधर लाइए, T1 को इधर लाइए, T1 बटे T2, ये हो गया फार्मूला, ठीक है। अब इसके बाद चार्ल्स के नियम में एक बात और यहां से समझ लीजिए <clears throat> कि एक अंश सेंटीग्रेड ताप बढ़ाने पर, एक अंश सेंटीग्रेड ताप बढ़ाने पर शून्य अंश सेंटीग्रेड के आयतन का, ध्यान समझिए फिर से, शून्य अंश सेंटीग्रेड के आयतन का एक बटे दो सौ तिहत्तरवां भाग बढ़ जाता है। मतलब यदि शून्य अंश सेंटीग्रेड पर आयतन यदि वी नाट है, एक अंश सेंटीग्रेड हम बढ़ाएंगे तो जितना इसका आयतन था उसी का एक बटे दो सौ तिहत्तर गुना बढ़ जाता है, है ना। तो एक अंश सेंटीग्रेड बढ़ाने पर कितना बढ़ जाता है, एक बटे दो सौ तिहत्तर गुना। ध्यान समझिए, एक सूत्र और ठीक इसी प्रकार से अभी निकलेगा। फिर समझिए यहाँ शून्य अंश सेंटीग्रेड पर आयतन वी नाट है, और यदि इसका एक अंश सेंटीग्रेड ताप हम बढ़ाएंगे तो वी नाट जितना था उसी का इतने गुना बढ़ जाएगा, वी नाट का एक बटे दो सौ तिहत्तर गुना बढ़ गया। अब यदि टी अंश सेंटीग्रेड ताप बढ़ाएंगे, देखिए हम जानते हैं एक का यदि पता है ज़्यादा निकालना है तो गुणा करते हैं, है ना। प्रैक्टिकली ये सब बहुत जानते हो आप लोग। जैसे एक पेन, एक पेन पाँच रुपए में मिल रही है तो पाँच पेन कितने मिलेगी, गुणा करेंगे पाँच पच्चीस पच्चीस। तो उसी प्रकार से एक अंश सेंटीग्रेड बढ़ाने पर इतना आयतन बढ़ गया। ये समझ में आया, एक अंश सेंटीग्रेड बढ़ाने पर बढ़ा। फिर से देखिए, अच्छा ये शून्य अंश सेंटीग्रेड पर आयतन वी नाट है, है? अभी हमने बताया एक अंश सेंटीग्रेड आप बढ़ाएंगे तो जितना आयतन है उसका एक बटे दो सौ तिहत्तरवां भाग बढ़ जाएगा, इसका एक बटे दो सौ तिहत्तरवां भाग बढ़ जाएगा। तो कितना बढ़ जाएगा, इतना बढ़ जाएगा एक अंश सेंटीग्रेड बढ़ाने पर। तो टी अंश सेंटीग्रेड बढ़ाने पर तो यहाँ टी से गुणा कर लीजिए, V naught into T upon दो सौ तिहत्तर। टी अंश सेंटीग्रेड ताप बढ़ाएंगे तो इतना बढ़ जाएगा। तो अब टी अंश सेंटीग्रेड पर यदि आयतन वी वी टी है, यदि टी अंश सेंटीग्रेड, यहां पर लिख सकते हैं कि टी अंश सेंटीग्रेड पर आयतन कितना हो जाएगा, वी टी बराबर, देखिए पहले आयतन कितना था वी नाट, और आप टी अंश सेंटीग्रेड बढ़ाए तो कितना बढ़ गया, इतना बढ़ गया, यानी वी नाट टी बटे दो सौ तिहत्तर। तो यहाँ से क्या करेंगे, वी टी बराबर वी नाट कॉमन ले लीजिए, वन प्लस टी अपान दो सौ तिहत्तर। ये बन गया हमारा टी अंश सेंटीग्रेड पर आयतन के लिए सूत्र। ठीक, ये कहाँ से मिला है समझिए, ये चार्ल्स वाले नियम से मिला है। अब इसी प्रकार से दाब वाले नियम से निकाल लीजिए, दाब के लिए भी इसी प्रकार से हो जाएगा। दाब के लिए क्या होगा उसको देखिए, तो ठीक उसी प्रकार से यदि शून्य अंश सेंटीग्रेड पर यदि दाब पी नाट है, एक अंश सेंटीग्रेड आप दाब बढ़ा रहे हैं तो जितना दाब है उसी का दो सौ तिहत्तरवां भाग बढ़ जाता है। तो कितना हो जाएगा एक अंश सेंटीग्रेड पर बढ़ाने पर दाब कितना बढ़ेगा, पी बटे दो सौ तिहत्तर इतना बढ़ गया। तो अब देखिए टी अंश सेंटीग्रेड बढ़ाएंगे तो कितना दाब बढ़ जाएगा, एक अंश सेंटीग्रेड पर इतना बढ़ रहा है ना, तो टी अंश सेंटीग्रेड पर टी गुना बढ़ जाएगा, P naught into T upon दो सौ तिहत्तर। तो अब टी अंश सेंटीग्रेड पर अब लिख लेंगे हम दाब, टी अंश सेंटीग्रेड पर क्या लिखना है, दाब कितना आएगा बताइए, पीटी लिखिए इसको बराबर, पहले कितना था दाब, जैसे यहाँ निकाला हमने वीटी, वैसे पीटी बराबर क्या होगा, पी नॉट प्लस इतना था, कितना बढ़ गया, इतना और बढ़ गया, उसी में ऐड कर लो, पी नॉट टी बटे दो सौ तिहत्तर। तो यहाँ से मिल जाएगा पी टी बराबर P naught one plus T upon दो सौ तिहत्तर, ये हो गया। ठीक, तो इतना ये अच्छे से याद रखिए। एक बार फिर से इसको रिवीजन कर लीजिए जल्दी से। टी अंश स्थिर ताप पर किसी गैस के निश्चित मात्रा का दाब आयतन के व्युत्क्रमानुपाती होता है। स्थिर दाब पर किसी गैस के निश्चित मात्रा का ताप आयतन के अनुक्रमानुपाती होता है, चार्ल्स का नियम हो गया। दाब का नियम यानी गैलसैक का नियम क्या करेंगे, स्थिर आयतन, आयतन को स्थिर कर लीजिए, स्थिर आयतन पर किसी गैस के निश्चित मात्रा का दाब ताप के अनुक्रमानुपाती होता है, ये हो गया। अब चार्ल्स के नियम से ये फार्मूला मिल गया, टी अंश सेंटीग्रेड ताप बढ़ाने पर आयतन कितना बढ़ा, ताप बढ़ाएंगे तो आयतन बढ़ता है, है ना, तो ये हो गया। उसी प्रकार से यहां से देखिए ताप बढ़ाएंगे तो दाब भी बढ़ता है। अब इसके बाद देखिए आदर्श गैस समीकरण हम बताएंगे, इसी के आधार पर आप निकाल लीजिए। देखिए आदर्श गैस क्या होती है, जो ताप दाब की सभी अवस्थाओं में गैस के सभी नियमों का पालन करती है, यानी तीनों नियमों का पालन करती है, वो क्या होती है, आदर्श गैस होती है। अब आदर्श गैस समीकरण यदि ये हो, आदर्श गैस वो होती है जो सभी नियमों का पालन करे, तो आदर्श गैस समीकरण भी इन्हीं समीकरण से मिलेगा, है ना। तो चलिए हम निकालते हैं कैसे समीकरण मिलेगा आदर्श गैस समीकरण। तो देखिए यहां से हम लेंगे, ये देखिए बायल के नियमानुसार क्या हमको मिला था, ये बायल के नियमानुसार मिला था P proportional one upon V। क्या मिला था, P proportional one upon V। और यहां दाब के नियमा से, नियम से मिला था P proportional T। अब इन दोनों को आप मिला करके देखिए क्या मिलेगा, P proportional T और P proportional one upon V। मिला कि नहीं मिला? देखिए ताप के अनुक्रमानुपाती, आयतन के व्युत्क्रमानुपाती, क्या दाब, जो अनुक्रमानुपाती होता है ऊपर लिखते हैं, व्युत्क्रमानुपाती होता है नीचे। अनुक्रमानुपाती का मतलब अभी हमने बताया कई बार कि दाब बढ़ा, दाब बढ़ाएंगे ताप बढ़ जाएगा, बढ़ाने पर बढ़ रहा है अनुक्रमानुपाती, ऊपर ऊपर लिखेंगे। दाब बढ़ाएंगे आयतन कम होगा तो ऊपर नीचे लिखेंगे, यानी व्युत्क्रमानुपाती ये हो गया। चलिए अब क्या करेंगे, ठीक उसी प्रकार जैसे हमने इसमें निकाला था वैसे इसमें भी निकालेंगे, लेकिन दोनों समीकरणों को ऐसे जोड़ने के बाद। ठीक, तो चलिए इसको जोड़िए क्रम से, क्या बनेगा, P बराबर लग जाएगा, और यहाँ देखिए P बराबर लगा, एक नियतांक आ जाता है, यहाँ हम उस नियतांक को R कह लेते हैं, आर टी बटे वी, है ना। तो अब इसको तिरछा गुणा कर लीजिए, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करिए तो क्या मिलेगा, PV बराबर आर टी मिला कि नहीं मिला, ये गैस के लिए समीकरण मिल गया। यदि गैस के मोलों की संख्या n है, यदि गैस में मोलों की संख्या कितनी है, n है, मोलों की संख्या आप जान रहे हैं, भार बटे अणुभार, मोलों की संख्या n है तो क्या मिलेगा, n से गुणा करना पड़ेगा, PV बराबर एन आर टी, ठीक। जहां अब देखिए एन मोलों की संख्या हो गई, पी दाब हो गया, वी आयतन हो गया, टी सार्वत्रिक गैस नियतांक है, क्या है, सार्वत्रिक गैस नियतांक है, टी क्या है, परम ताप है। अब देखिए यहाँ ये दाब है, एक वायुमंडलीय दाब जो होता है वो कितना होता है, ये हम लिखेंगे, चलिए इसको मिटा के अभी बता देते हैं। ये देखिए अभी हमने लिखा क्या, पीवी बराबर एन आर टी, है ना, पीवी बराबर एन आर टी। अब इसमें पी क्या है, वायुमंडल दाब है, क्या है, वायुमंडलीय दाब। तो हम जानते हैं पी बराबर एक, यदि एक वायुमंडलीय दाब है तो एक वायुमंडलीय दाब बराबर होता है एक दशमलव एक, पी बराबर होता है एक दशमलव जीरो एक तीन गुणे दस की घात कितनी होती है, आपको याद होगा, पाँच न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। एक वायुमंडल बराबर इतना दाब होता है। और एक मोल का आयतन, एक मोल का क्या आयतन, एक मोल का आयतन जो होता है वो होता है बाईस दशमलव चार लीटर, ठीक, लीटर। अब इसको यदि मीटर में आप बदलना चाहें तो क्या करेंगे, बाईस दशमलव चार गुणे दस घाते माइनस तीन मीटर क्यूब। आयतन का मात्रक क्या होता है, घन क्यूब ना, मीटर क्यूब। तो ये अच्छे से याद रखिए, सवाल लगाने में ये बहुत ज़रूरी होगा। लीटर को मीटर में बदलना पड़ेगा कभी-कभी, तो लीटर को मीटर में बदलने के लिए क्या करेंगे, दस घाते माइनस तीन से गुणा कर लेंगे। ये आप याद रखिए कि ये क्या है, एक मोल गैस का आयतन है ये, ठीक। अब इसके बाद ये आर, आर क्या है, सार्वत्रिक गैस नियतांक है। क्या है, सार्वत्रिक गैस नियतांक। आर बराबर होता है आठ दशमलव तीन एक, कितना, आठ दशमलव तीन एक जूल। अब देखिए उसी मात्रक निकल जाएगा आपका, कहाँ से, जैसे अभी हमने बताया <clears throat> पीवी बराबर एन आर टी, तो हम मात्रक इसका निकाल रहे हैं आर का, तो आर बराबर क्या होगा, पीवी बटे एन इंटू टी। तो ये पी हो गया दाब, है ना, तो दाब से ये हो गया आयतन, ये मोलों की संख्या का क्या होता है, मोल, और ताप का क्या होगा, केल्विन। पी इंटू वी जो होगा ये क्या हो जाएगा, कार्य यानी जूल। तो जूल प्रति मोल और केल्विन, जूल प्रति, देखिए एन का क्या हो गया मोल, ये हो गया जूल मोल, और टी का हो जाएगा केल्विन।
चलिए अब देखते हैं डाल्टन के आंशिक दाब का नियम। इसमें क्या है कि देखिए एक पात्र है, पहले समझ लीजिए फिर अभी नियम हम लिख बता दे रहे हैं। ये पात्र है, इसमें अक्रिय कई गैसें भरी हुई हैं, है ना। तो ये सभी गैसें इस पर दाब कुछ न कुछ लगाएंगी। तो मान लीजिए एक गैस अक्रिय गैस है, आपस में क्रियाशील नहीं करेंगी, आपस में अपक्रिया नहीं करेंगी, ऐसी गैसें हैं। तो मान लीजिए एक गैस P1 दाब लगा रही, दूसरी P2, तीसरी P3 और चौथी P4 दाब लगा रही, चार गैसें भरी हुई हैं। तो इनके द्वारा लगाया गया कुल दाब जो होता है, कुल दाब P जो होता है, अलग-अलग इनके दाबों के योग के बराबर होता है। बस हो गया, यही है डाल्टन के आंशिक दाब का नियम। क्या है कि किसी पात्र में अक्रियाशील गैसों, गैसों का अलग-अलग कुल दाबों का योग इनके द्वारा लगाए गए कुल दाब के योग के बराबर होता है, है ना। बस ये हो गया डाल्टन का नियम। इस प्रकार से पूरा चैप्टर ये वाला खत्म हो गया। अब इसके बाद हम न्यूमेरिकल कम से सॉल्व करेंगे।